गंशाम जी आपने ये बताया कि आपकी यह टीम जो प्रगतिसील पैनल है उसने काम किया और आपकी यह एक बहुत बारी उपलब्दी है जो सदस पिछले वार दूसरे पैनल से बिज़े हुए थे आप उन्हें भी इस वार अपने पैनल में लाकर उन्हें जो एसो सिनियर वा मार्केट को एक सुत्र में बांगने का काम किया लेकिन सवाल हम आपसे यह जानना चाह रहे हैं और हम मदाता को यह बताना चाह रहे हैं D.I.D. के माद्यम से जो आपके पैनल को वोट क्यों दे ये आप बताएगे जी हमारे पैनल को वोट क्यों दे ये सीधा सा हिसाब है कि हम लोगों ने मिल करके पूरी मार्केट का विकास किया अब विकास कारे जो किया है मैं आपको सारी चीजे डिटेल में बता सकता हूँ कि ह हमने क्या क्या किया है जो कि हमने एक अपना मनिफेस्टो भी जारूरी किया है जैसे कि हमने सरप्रथम हमारा एक काम था कि हम चार रहे फस्ट प्राथिमिक्ता थी कि हम अपने कारियाले का नमीनी करण करेंगे सो हमने किया बड़े अच्छे रंग से कारे समितियों का गठन किया हमने अलग अलग तरीके से हमने कारे समितियों का गठन किया और हमने बंगलोर में इंडिया ओड एक्सो वीजन में एक्जविशन में दिल्ली में भागिदारी ली वहां भी लिया हमने और एक तो हमारा दिल्ली में जो बी टू बी का हमने वाटसप ग्रूप भी मनाया जो कि हमारे सभी वैपारियों का बहुत लाब हुआ उससे हम लोग सारे मार्केट के लोग वैपार उससे करते हैं वन टू वन दू दूसरा ये है कि हमारे को एक्जविशन में हमारी इतनी अच्छी enemies को देखते बें हमारी मार्केट के पर्दान घे जो हमारे कांती भाई पटेल जी है और हमारी टीम को वहाँ पर इंवाइट किया गया कि आप आएं और एक्जिविशन में मुख्य सहबागी बने तो हम लोग वहाँ जाकर के हमारा बहुत वेलकम हुआ और हमारे से उन्होंने एक्जिविशन का हुद घटन करवाया हमारी बड़ी अच्छी अच्जिविवमेंट थी इसके बाद हमने मार्किट के लिए पहले भी स्टोरेज लाइसेंस बनवाए थे काफी और उसके बाद जो बाकी बचे थे इस कारिकाल में बनवाए और उनका नवीनी करण के लिए हमने समय समय पर उनका पूरा ध्यान में लाकर के हर दुकानदार भाई का हमने ट्रेड लाइसेंस इस्टोरेज लाइसेंस जो भी था हम उसे रिन्यू कराने में पूरी मदद करी उसका कैम्प का आयोजन किया गया टेलीफोन डारेक्टरी जो की बिकत दस वर्सों से नहीं बनी थी हमारा उदेश से था कि हम इस टेलीफोन डारेक्टरी को बनाएंगे और प्रकासित करेंगे जो की हमने उसको हमारे सारे साथियों ने मिल करके उस टेलिफून डारेक्टरी का निर्मार्ड किया और हमने अपने एक होली पंक्शन्ष हमारों में उसका उद्गाटन भी किया जो की उसका भीमणड है हमारे पास और उसको बड़े अच्छे से मनाई कम समय में मनाया एक जो की बात बार बार हमें कहा जा रहा था कि हमने वेपसाइड का निर्मार्ट किया है लेकिन वेपसाइड चालू नहीं है लेकिन मैं कहता हूँ जो लोग कह रहे हैं जूट बोल रहे हैं वेपसाइड हमारी आज भी उनको खोलना आता है तो वोग उस website को खोलें और इसको देखें हमारी website आज भी सुचार रूप से काम कर रही है और उस हमने सबसे बड़ी बात ये करी है कि market में अगर हमारे association में fund किसी time पे अगर जो था हमारे पास जिस समय हमने उसको लिया कांती भाई ने अपने हाथ में लिया चार्ज लिया उसके बाद उस fund का बढ़ाने का कार हमारी team ने किया और बड़े अच्छे तरीके से किया उस fund को कभी घटने नहीं दिया और बहुत अच्छा fund हमने create किया फंड को आगे बढ़ाने के लिए, हमने जो प्रियोग किया वह MD है, साथ में जो directory हमने बनाई, उस directory से पूरे मारकिट से हम लोगों ने बिग्यापन लिया, बिग्यापन लेकर उससे हमने पैसे लगा करके उस को छपवाया, उसमें और उससे फंड को अपने नीचे घटने नहीं दिया उसके बाद हमारी डारेक्टरी तियार हो गई लेकिन फंड को हमने नीचे आने नहीं दिया हम उसको आगे बढ़ाया फंड को और इसके बाद एक जो हमारा था इसमें कि हमने एक settlement committee मनाएंगे वो जो ब्यापारी भाईयों का dispute होता है लेंदेन का पैसे का किसी भी तरह का होता था अगर कोई ब्यापारी परिशान है और तरस्त है कि मेरा पैसा नहीं मिल रहा है तो हमने उसके लिए committee का गठन अलग से किया उस committee का गठन करने के बाद जो भी ब्य market का निर्ख्षण करने के लिए हम लोग हमेशा market में जैसे करोना काल आया था बीच में उस करोना काल के अंदर में समय समय पर market का दोरा करना समय समय पर आकर के देखना की हमारी market सुरक्षी था है कोई किसी तरह कोई problem तो नहीं है हमने कानून ब्यवस्ता को साथ में लेकर के उसको पूरी सुरक्षा भी प्रदान करोना काल में किया किसी भी दुकान नारभाई का कोई नुकसान नहीं होने दिया और जो हमसे हो सका हमारी एशुशन ने समय पर मास्क बितरन का भी कार किया मास्क भी बाटा साथ में उसके बाद जैसे market के अंदर सेंटराइजिशन करन आ कि आपको इसमें आपको जो है क्रोना से के लिए जो हमारी बर्जित है उनको आप अपनाए तो वो भी कार किया हमने ठीक है जी और सान्स्क्रित समीद व्यापार के साथ में हमने मरोरन्यन के भी साधन किये वो क्या किये कि जो कि मरोनन्यन के साथ साथ में हमने कुछ ऐसे कारिक दिये जो कि उसी समय पे हमारे गुरुनानक देव जी जिनका प्रकास परव उनका पांसो पचासमा वर्स का हमने एक आयोजन किया उसको बड़े अच्छे डंक से मनाया गया और उसमें लंगर प्रसाद का भित्रण किया गया खुब हमने खुशिया मनाई प्रकास उसमें और इसके बाद में जब पुल्वामा उसी समय पुल्वामा में अटैक हुआ था तो उसमें हम लोगोंने हमारी मार्केट में समय समय पर जा करके उस कैंडिल मार्काव आयोजन भी किया ताकि हम लोग उनको सदांजली सभी मार्केट के वैपारी और साथ में सभी टीम के लोग दे सकें वो भी कारी हमने किया सुरक्षा के लिए हमने तरह तरह के DCP, ACP उनके द्वारा सायोग लिया गया जो हमने कार करवाए गये और फायर डिपार्टमेंज से पता है कि मार्केट में कई बार आग लगने के कारण घटनाएं बहुत हुआ करती थी लेकिन हमारे फार स्टेशन में जो गाडियों की इतनी कमी होने के कारण गाडियों की इतनी कमी होने के कारण वहाँ पर हमें सुचार रूप से ठीक से हमें सायोग नहीं मिलता था हम सब लोग एस्टेशन के सभी लोग जाकर के वहाँ पर निवेदन हमारे करने के बाद वहाँ पर एक गाड़ी से पांच गाड़ी का और अर्रेंज करवाया गया हमारे निवेदन हमारी इस्टेशन के कहने पर कि टिमर्क मार्केट में हम लोग बैठे वे हैं तो हमारा ये काम एक गाड़ी से नहीं चलेगा इसे उप करपे आप बढ़ाने का कारेकर तो गाड़ियां बढ़ाई गई आप घंसियाम जी ये कहना चाहते हैं जो किए आपका पैनल काफी काम किया और ये आपका मेनिफेस्टो जो आपने जारी किया है उसमें सारी बाते लिकी हुई है हम इसे भी बताऊंगे इसमें मेनिफेस्टो के माद्यम से जो की आपका पैनल ने क्या घृशा चुनाव का रियल्टर निकल जाए तो वो अटोमेटिक एक्स हो जाता यह तो कांती भाई बताएंगे कांती भाई गंसयाम जी बता रहे थे जो कि आपने मार्केट के विखास के लिए मार्केट के उत्थान के लिए बहुत काम किया मैनिफेस्टो बता रहे थे गंसयाम जी जो कि यह यह काम किया करोना काल में जो है सो इस परकार के काम किये गए ज और अपने पार्टी फंड जो है इसोस गौवर्मेंट को सपोर्ट भी कि अप एसोसियेशन के तरफ से फंड दे कर जो हमारी जानकारी में है सबल हम आपसे यह जाना चाहते हैं जो कि इतने सारे काम करने के बावजूद हम जब उस पैनल के पजादी कारियों से बात कर रहे थे जो उमिदवार हैं जो अप पजाद इस पैनल के हैं तो उन लोगों में यह आवाज उठकर के आई और उसके संग्रक्षक के मंडल जो हैं उन्होंने बड़े गंबीर आरोप आपके पैनल पर लगवाए और मीडिया से यह बात उन्होंने कहा जो कि यहां मार्केट में करोना काल में बहुत सारे बैपारी वाई जो है गुजर गए या उनके बच्चे गुजर गए या बहुत सारा दिये हुआ लेकिन आपने एक ब आपने किया है गिनवाया है गंसियाम जी ने और इस तरीके से सारे चीज हुए हैं तो फिर एक संबेदना बेक्त करने के लिए तो नहतिकता भी है और समाजिकता भी है और धन भी करता है फिर इस तरीके का नहीं होने के पीछे क्या कारणा था देखिए अगर मैं कोई भी चाहा, वो मुझे सब दिया है, तो मैंने एक फरज समझ करके और ये प्रधानपद को मैंने लड़ा इलेक्षन और मैंने उसकी सेवा करने का मेंने मन में ठाना था, तो जब आपकी भावना ही सेवा करने की है, तो आपको बताने की जुरूत नहीं होती है, जर्दान जली का संदेश तयार करके पूरी मार्केट के जितने भी मेंबर्स होते थे उनको हमने सर्कूलेट किया है उसके बाद जैसे ही पहला जो भी कारकरम होता है उसमें हम उनके लिए दो मिनिट का मोन करके हमने किया है अगर हमारा जो गत जो हमारी अपने वार्शिक साम सामने वाला पैनल अभी अपने चुनाव के पर्चों के साथ जाके समय श्रदांजली की बात कर रहा है वो केवल चुनावी टाइम पे वोट लेने के लिए किया हुआ मैं स्टंड मानता हूं एक बात मैं और बहुत अच्छे तरीके से आज सब को बोलना चाहता हूं कि मैंने बावना से काम किया है मैं अभी भी चाहता था कि शुद बावना से हमारे एसेजन में चुनाव ना हो लोग आपसे बैठ के जो कारेकता शक्षम हो उसको हम सौपें और वो काम करें लोग दो तरीके के प्रशन करते हैं कि कांती भाई इलेक्शन में क्यों नहीं है चुनाव जाते हो तो आपके अंदर अहेंकार आता है कि भी मैं मैं सब कुछ कर रहा हूं मैं चला रहा हूं ऐसा नहीं होता है बगवान चलाने वाला होता है उसके साथ हम कारे करते हैं हमारे को सफलता है मिलती है मेरी पहली बावना यह थी कि दूसरे लोगों को मौका मिलना चाहिए इस मौके के लिए सामाने सभा ने मुझे ये कहा था कि आप जो है continue करो लेकिन मैंने उस चीज़ को मना किया था मैंने बहुत विनमरता के साथ उन से निवेदन किया कि नहीं ये मुझे ठीक नहीं लग रहा है मैं नहीं करना चाहता हूँ हम दूसरे को किसी को करेंगे उसके बाद मैं कई लोगों से जाके मिला हूँ मैंने परसलिंसे रिक्वेस्ट करी है कि आप आकर कि इस काम को संभालो या आप को इनाम बताओ जिसको हम लेके आते हैं और सब मिल करके बैड़के उनको जो अच्छा जो भी जनल सेक्टरी चाहिए जो चाहिए उसकी टीप बनाके उनको हम सौपेंगे और मिल जूल करके काम करेंगे क्योंकि इलेक्शन में हम एक अच्छे साथ कारेकरताओं को खोएंगे चाहे किसी भी टीम का जो भी हारेगा वो हम कारे करता है शोन हमारा हम खोते हैं तो मेरी भावना हमेशा यह होती है कि हम आपस में मिल बैठ करके यह काम करें लेकिन मुझे बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि हमारे मार्केट के कुछ राजनितिक लोग जो है जो जिनकी बैकरण राजनिति है वो लोग यह नहीं चाहते हैं कि मार्केट में आपस में सब लोग व्यपारी अच्छे तरीके से कोई काम करें उन्होंने उस तरीके से आ करके और इसको पूरे चुनाओ को जो है एक राजनितिक रूप दे दिया अभी आप देखेंगे तो हमारे जो विरोधी टीम जो हमारे सामने खड़ी हुई है उसमें प्रत्याशी की फोटो है छोटी है और आप जो उनको लड़वाने वाले हैं उनकी फोटो है बड़ी बड़ी लगी हुई है तो आपको साफ दिखाती है कि कौन इलेक्शन लड़वा रहा है और दूसरे लोग मजूरी में इलेक्शन लड़ रहे हैं मुझे ऐसा मैसूस होता है मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि आपने हमारे को इतनी इजट दी हमेशन है क्या साफ साकार मिला है हमारे को इंडिया दर्पन का हर कारे के लिए तो मैं आपको इस आपके माध्यम से हमारे मतदाताओं को अनुरोद करूंगा कि मैंने जो नीव रכई है तीन साल में मेरे को जो टाइम मिला उसमें मैंने जो इमारत की अच्छी मजबूत नीव रखी है हमने अलग-अलग कारे जो सरकारी विभागते हैं उनसे हमने कॉडिनेशन किया है अलग-अलग एस्टूशन से हमने अपनी मितरता बनाई है सबंद बनाई है उन सबका लाव हमारे एस्टूशन को continue मिले इसके लिए आप जो मेरे उतराधिकारी है जो मेरी टीम हा रही है उसको आप सपोर्ट करके पूरे पैनल को वोट दे करके आप जिताएं ताकि उन से उनके उपर मैं नज़र रखोंगा मेरा मार्ज़सन उनके साथ हमेशा रहेगा और हम जो भी हमने हमारे जो एफट किये हुए है वो एफट जो है वियर्थ नहीं होंगे आप सब लोगों का भी इसमें विकास को हम ध्यान रखेंगे कि सब कोई किसी को कोई दिक्कत ना हो और अच्छे साचे हम ये मार्केट का विकास करेंगे दन्यवाद कांती माई आपने बहुत अच्छी बात बताई और अपने बात को आपने रखा आप रहे परदान रहे और एसिया की सबसे वरी टिमर मार्केट एसोसियेशन का परदान होना बरे गौरब की बात होती है आप ये बताएं कि कौन सा ऐसा काम है जो आप करना चाहते थे एसिया की सबसे वरी टिमर मार्केट के विकास के लिए और आप अपने कार्जकाल में उससे नहीं कर पाए थेकिए आप भाईयों आप सबको पता है कि जानते ही हूंगे चांदी चोक में दिल्ली सरकार ने इस मार्किट को एक बहुत अच्छे तरीके से मेरा यही सपना था कि मेरी मार्किट भी चांदी चोक के मुकाबले में ही यहाँ पर तयार हो इसके लिए हमने दिल्ली सरकार के साथ निरंतर हमने उसका संपर्थ किया उनके साथ हमने मीटिंगे करी उनको हमने कन्विन्स किया कि हमारे प्रदान मंत्री मोदी जी का सपना है कि भारत का furniture एक्सपोर्ट बढ़े तो हमने सरकार को कन्विस्ट करने की कोशिश की कि दिली अगर इंडिया में फनिचर बढ़ाना है तो अच्छा मार्केटिंग प्लेस हमें देना पड़ेगा, मार्केट देनी पड़ेगी जहां बाहर का वैपारी आए और फनिचर देखे पसंद करे और लेके जाए उसको आग स्रीट लाइट में थोड़े बैंच लगवा देते हैं और पार्किंग की अच्छी विवस्ता हमारे बात हो जाती है तो यह सब कुछ आपको तयार मिलता है एरपोर्ट के नदिक है रहने के लिए होटलों के आसपास है इससे अच्छा कुछ हो नहीं सकता है आप सरकाम आध जी और विजे पटेल ने उस मीटिंग को रिपेजेंट किया था और मुझे लग रहा है कि उन्हों ने उस बात के साथ यह तैय कि दिल्ली में पांच मार्किट को पहले डेवलप करेंगे हम इसी उमीद में है कि यह पांच में से एक हमारी मार्किट हो जाए यह मेरा सपना ह है और मैं अमरी टीम से भी हमेशा में रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे को यह मेरा सपना जो है पूरा करने जब तक नहीं होगा तब तक मैं चैन से ना बैटोंगा ना इन सबको बैटने दूँगा दन्यवाद आपने सुना जो किस परकार से कांती भाई के दिल में दर्द ह है जो एसिया की सबसे बड़ी टिमर मार्केट जो एक अंतराश्टिये हब बन सके उसका उन्होंने अपने कार्जकाल में प्रियास किया लेकिन वह नहीं हो सका आने वाली टीम निश्चित रूप से उसे और आगे बढ़ाने का काम करेगा और मार्केट के भी है झाल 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 कि अब हम बात करेंगे जो राजिस गुपता जो पिछले चुनाव में यहां के मदाता होने इनके बड़ी मतलब एक इतिहास है राजिस गुपता के परिवार का इनके पिताजी भी इकलोते जीते थे जब और पुरे प्रण पाइनल उसमें हार गया था लेकिन उनके पिताजी परदान के पद पर हुए थे और समय में बड़ा ही बतलब यह च्छत्र ऐसा लगड़ा था जैसे कि निगम का चुनाव हो बिधान सवा का चुनाव हो और इनके पिताजी मूलचंद अगरवाल जी उस चुनाव को जीतने नहीं कर पाया और इस वार इनों ने जिस पैनल से चुनाव लड़ते थे उस पैनल को छोड़ कर करके जो पैनल पिछले वार विजे ही हुआ था उस पैनल के साथ बरिष्ट उपरदान के पद पर चुनाव मेदान में है तो राजे जी आपका डियाइडी पेर स्वागत है और आप बताईए जो आप पिछली वार उस पैनल से बिजे ही हुए थे लगाता रही कृति नगर के मदाता आपको आपके परिवार को सपोर्ट करता रहा भोट देता रहा बिजे ही बनाता रहा तो अब आप इस पैनल से सिनियर भाइस परसिडेंट के प्रत्यासी हैं तो आपको इस वार यहां का मतदाता भोट क्यों दे नमस्कार भाइयो मेरी तो शुरू से यह रही है जी सिर्फ काम करने की इच्छा रही है और सेवा करने की इच्छा रही है पिछली बार भी मैं जीत के आया और अपने चारो भाइयों के साथ मैंने पूरी लगन से मेहनत से क काम करती है सजोग करती है तो इसलिए मैं इस बार इस टीम के साथ आके चुनाव में लड़ रहा हूं बाकी मेरा पिछला है जो मैं 8-9 साल से कैशार की सीट पर रहा हूं उससे पहले अपने प्ताजी के टाइम से संबन्द उनके साथ-साथ में काम करता रहा हूं तो उसी सारे अपने experience को जोड़ के मैं यही लोगों से प्रात्ना करता हूँ कि मुझे सेवा का मौका दें आगे भी ताकि मैं market के विकास के लिए और सारे भाईयों के साथ मिलके अच्छे से अच्छे प्रोग्राम्स करते हूँ आप रजेश जी काफी समय से association से जुरे हुए हैं ऐसा कौन सा काम है इस market में जो आपको बार बार कचोटता है जो यह होना चाहिए market के विकास के लिए बैपाडियों के उत्थान के लिए और वो नहीं हो पा रहा है market के विकास के लिए थोड़ी सी हमारे लिए parking की problem बहुत ज़्यादा है market में अंदर कि ग्राक आता है तो उसको parking की दिक्कत होती है जगे नहीं मिलती है तो उसके लिए हमने पहले भी MCD से और बाके department से काफी कोशिश कर रहे हैं कि multi-level parking बनवाई जाए किसी तरीके से demand कर रहे हैं मिलताओं से मिल रहे हैं तो यही कोशिश है कि अगले दो-तिन साल में कोशिश करके कि बनवाई जाए किसी तरीके से और market का विगास हो सके ताकि customer हमारे दुकानों पर आ सके अपने सुना जो राजेस गुपता जी ने आपको बताया जो कि यह क्या चाहते हैं और market में क्या समझ से अब हम आपको एक ऐसे परत्यासी से रूबरू कराते हैं जो पिछले चुनाओं में यहां के मदाताओं ने जीने चुना था और इस बार उनका परमोसन हुआ है और उ चुना और चुनने के बाद आपने धेर सारे बादे भी किये थे और आप फिर से इस वार चुनाओं में हैं पैनल में हैं आपको जो एसो परमोसन दिया गया है जरूर आपका पैनल आपके कारज दक्षता को देखा होगा और देखने के बाद जो एसो आपको परमोसन दिया है तो आपको इसवार यहां के मद्दाता किर्ती नगार टिम्बर मार्केट के मद्दाता भोट क्यों दे सबसे पहले तुम्हें do adhereड दिनियूज के सभी तर्शकों को अभी Прीवादन करना चाऊंगा साथ में ललित सुमंजी को भी अभी वादन पर चुन के आया था और पिछले पैनल के साथ जो भी हमारे विजय उमीदवार थे, साथ में राजेश जी जो विरोधी पैनल से उमीदवार होके आये विजयता होके आये थे, हम सब ने, पांचों ने कंदे से कंदा मिला कर काम किया, हम सबी जगे डिपार्टमेंट में गए, सबी जितने भी हमारे यहां पे छेतरी है, नेता थे, MLA हों, MP हों, या कॉर्पोरेशन के हों, हम सब से मिले, BC से मिले, हम कमिशनर, MCD से मिले, हम सब के पास जाते थे और हमारे में बहुत ही अच्छा सामन जस्य होता था, इसी सामन जस्य को देखते हुए, इस बार राजेश जी भी हमारे साथ जोड़ गए हैं, और यह सामन जस्य करने में कुछ मेरा भी योगदान है, मैं अपनी बढ़ा ही नहीं करूंगा, साथ में जो और भी कारे हुए हैं, मैंने कोशिश किया है कि पूरी मार्केट को डिजिटली जोड़ा जाए, पहले हमें सर्कुलर हमने इसको लोगों को में निकटता बनाई है, और साथी साथ मैं सभी अपने दर्शकों से और अपने साथी सदस्यों से कहना चाहूंगा, कि जिस तरह से हमने पहले कारे किया है, हमने अपना रिपोर्ट कार्ड भी पेश किया है, गंशाम जी ने इस रिपोर्ट कार्ड की विस्तरित में आपसे चर्चा की, इस रिपोर्ट कार्ड को हमने तीन खंडों में बनाये हुआ है, जो कारे हमारे बस में थे, जो हमें करने थे, जो कारे हमने अधिकारियों से करवाने थे, उसको खंड बह में हमने बता रखा है, और जो कारे हमें करने हैं, उसको खंड सी में बता रखा है, सभी दर्शकों से मेरा निवेदन है, सभी मेंबरों से निवेदन है कि इस report card कम manifesto को बहुत ही ध्यान से पढ़ें दूसरों की आलोचनाओं में ना आ हैं और हमारे जो कारे किये हैं, हमने उसका प्रचार नहीं किया है, यह थोड़ी सी हमारी गलती रह गई है आगे से हम इसका पुर्जोर से प्रचार करेंगे जो हम काम करने हैं, जहां कहीं भी जाएंगे आपको तुरंट सूचित करेंगे, लेकिन आप इस report card को देखिए, और हमारी जो यह जुगारू टीम है और जो एकदम प्रगती शील टीम है उसमें हमने अपने जो तीन नए सदसे भी जोड़े हैं, उनको हमने पहले executive में लिया था, उनने बहुत ही अच्छा हमारे साथ काम किया, तभी उनको भी पदोनेत करके दूसरे पद दिये जा रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि हम चार जो पुराने हैं, उसे साथ साथ हमारे जो तीन नए सदसे हमारे साथ जुड़े हैं, हमने seeds भी इसलिए बढ़ाई है कि थोड़ा सा market का काम भी बढ़ गया है, प्लस हमारी membership जो संख्या हैं, कि हम उसका legal opinion लेके बहुत ही डंग से और तरीके बद कारे करें इसके अलावा हमें जो conversion की problem आई MCD बार बार हमें main road पे conversion मांग रही थी हमारे land use को लेके उस पर भी हमने legal राय ली और civic center में संजय गोयल जी आईये सदीकारी से मिले, उनने भी हमें कई बार compel किया, हमें force किया कि हम इसका conversion भर दें, part भर दें, कुछ भी करें हमने उस बात को नहीं माना, हमने लोगों से राय ली, लोगों के बीच में गए लोगों से सर्वसम्मती से हमने फैसला करा के हम legal fight में गए और जो भी हमारे निर्णे हमारी प्रदान सीट से लिया जाता है, हम उस सीट पर मतलब हम उस निर्णे पर पूरे पूर जोर से काम करते हैं और अपना पूरा समय देते हैं, हमारा इसमें थोड़ा सा personal व्यपारिक loss भी होता है, लेकिन हम भी जाते पूरी सारे मेंबरों की सुरक्षा के लिए सारे मेंबरों के हितों के लिए हम काम करते हैं पार्किंग के लिए हमने पहले प्रयास किया है अभी हम प्रमुकता से पार्किंग पर मैं ध्यान दूँगा मैं specialist parking का जिम्मा लूँगा कि पार्किंग कैसे बढ़ा ही जा सके किस डिपार्टमेंट से क्या किया जा सकता है क्योंकि association is not an executive body association के पास कोई powers नहीं है हम department से request कर सकते हैं member की request के उपर कि हमें ये चीजों की जरुत है उनको pursue कर सकते हैं कोशिश कर सकते हैं कि नेताओं को जागरुक करें कि हमारे चितर में कमिया हैं उन कमियों को पूरा करने के लिए नेताओं को compile कर सकें और हमारी ये पूर जोर कोशिश रही है और आगे भी रही इसलिए मैं आप सबसे कारे किया है वैसे ही आगे भी आपकी सेवा दे सकें धन्यवाद जी बिजाई जी आप बार बार जो है सो यह बता रहे हैं बहुत ही अच्छी बात आपने बड़ी बिस्तार से बता दिया जो बात पीछे से आ रही थी उसे आपने और आगे बढ़ाया लेकिन आप एक पिछली देने का विचार किया लेकिन आपके उपर मार्केट में जो ऐसो लगाता रहा और उस पैनल से भी बात करने पर रहरा है आपके जैसे इतने साफ छवी और जो चो यह आरोप आहला है यह आरोप लिए अलग रहा है जो की सिया की sugar是不是 को स्लम बनाने का काम आप कर रहा हैं विल्डरोश से मिलकर बरे प्लॉट को आप टुक्ले मेक कर दुकान पर छोटे छोटे दुकान निकल रहे हैं इससे मार्केट का जो वजूद है जो एक बगल तो आपका इतना वड़ा सपना है आपके पैनल का इतना वड़ा सपना है जो मार्केट का जो है एसिया के सबसे बड़े टिंबर मार्केट का जो है सो सुरूप दिया जाए दूसरे बगल इस परकार का यह आरोप क्यों लग रहा है कहां से लग रहा है इसके संद सारी जनता मुझे यहां पर पर सब्सक्राइब करता हूँ और इसको मैं बहुत ही संशिप्त में इसको खतम करना चाहूंगा मैं आपको एक मोहरा पताता हूं जो मैंने सातवी कक्षा में पढ़ता था उल्टा चोर कोतवालो डाटे जिस समझना है वो इस बात से मोहरेज चाह जादा मैं इस पे नहीं बोलूँगा धन्यवाद धन्यवाद विजय जी आपने बहुत ही असपस्ट रूप से बात का जवाब दिया जो की उल्टा चोर को तबाल को डांटे यह बहुत बड़ा मुहावड़ा है और जो लोग यह इस तरीके के आरोप लगा रहे हैं वो भी य को दे कुछल जी हम कुछल जी बैपारी हैं अच्छे बैपारी हैं पहली वार चुनाव मैदान में आये हैं हम इनसे यह जाना चाहेंगे जो कि यह बताएं जो इन्हें भोट क्यों दे सबसे पहले मैं समार्केट के सभी सम्मानित सदस्यों और डी आइडी के सभी तर्शको का अबिनंदन करता हूँ और उसके साथ साथ, मेरे पैनल के मेरे वरिष्ट साथियों का मैं अबिनंदन करता हूँ जिन्होंilate मुझे इस इस मार्किट की सेवा का मुखा दिया और इस मार्किट की कारश हैली, हमारे प्रदान श्रीकांती भाई जी कार शायली को देखते हुए ऐसा लगा कि वे हमें भी कुछ आगे बढ़के स्मार्केट के लिए कुछ करना चाहिए व्यपार करने के लिए व्यपार के साथ साथ व्यवार पर इस मार्केट की प्रक्ति के लिए अगर हमारे यसे आदमी आगे नहीं आए धनवाद बिनो जी अब हम बात करेंगे जॉइंट टेजरर के लिए दिनेज कुमार जी हैं एक अच्छे बैपारी हैं और इनके कार्जों को देखते हुए इनके एसोसियेशन के परती समर्पन को देखते हुए और मार्केट के लिए इनके दिल में जो दर्द है उसे देख परचाई देते हुए आपका बैपार किस परकार का है और कब से आप इस मार्केट में हैं और आप क्या चाहते हैं मदाता से मैं पहले नमशकार सब साथियों को सब जर्शकों को मैं नया मेंबर इस अस्योशेशन में आज अमीद वारी कि सीट पे खड़ा हुआ हूँ सब से पहले मेरे को आपका सवाल है वोट क्यों दे वोट मेरे को इसलिए दे क्योंकि इस एस्योशेशन में पहले पांच अधिकारी थे अब साथ अधिकारी क्यों लिए गए हैं एस्योशेशन का काम थोड़ा सा बढ़ गया है इनके मेंबर बढ़ गए हैं मेंबर बढ़ने से हम या हूँ मेरे को क्यों लिए गया है मेरा पर जहां दोयर चार सिरी बपार है प्लाइब का पार जिस एरीया से माया हो वी ब्लोक से ऊस एरिया से रिजी इस रीजी आपो ठ्रेज़े की सीट को छोड़के सीनर वाइस प्रेजर के सीट बाए है एक हेलपर की भी रेज़र को जरूर थी इसलिए मेरे को लिए गया है बहुत बहुत धनवाद दिनेजी फिर आगे भी हम चुनाओ के बाद बात करेंगे अब कल तो चुनाओ है और मत आता तै करेंगे कल इस पैनल को कितने मतों से कितने अधिक सक्ति को लेकर करके आती है अब हम बात करेंगे यहां जेनरल सेक्रेटरी के पद पर एक जाना पहचाना नाम और जिनका मुकावला भी जो है एक पूर जेनरल सेक्रेटरी से है और बरे ही काटे की टकर होने की संभावना बैत की जा रही है बिक्रम बर्मा बिक्रम बर्मा के पिताजी भी इस मार्केट एसोसियेशन के जेनरल सेक्रेटरी थे बिकरम बर्मा पड़े लिके क्वालिफाइड इंजिनियर है और मार्केट के लिए जो पत्राचार का काम होता है वो बिकरम बर्मा जो है सो लगातार करते रहे हैं तो हम बिकरम जी से बात करेंगे जो आप सबसे पहले ही बताएए हम आरोप पर बाद में चर्चा करेंगे जो आपके उपर क्या आरोप लग रहा है पहले आप ये बताईए जो डियाइडी के माद्यम से जो कि आपको इस्वार पूना मदाता भोट क्यों दे मैं डियाइडी के दश्कों का धन्यवाद करता हूँ और मैं अपनी मार्केट के लोगों का भी धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने मेरे को चुन के जनल सेक्टरी की पत पे बिठाया और सेवा करने का मौका दिया मैं इस पत पे दुबारा इसलिए मैंने देखा क्योंकि मेरे को कोई ऐसा नहीं मिला कि जो इस पत को की जिम्मेवारी को सोचारू रूप से संभाले हमने अपने पैनल में बैटके हमने कांती भाई कांती बैटके बहुत इस पर विचार विमर्च किया कि हम लोग आगे इसको कैसे बढ़ाएं जैसे कांती भाई एक अपना पत छोड़के आगे उन्हें का आगे किसी और को मौका मिलना चाहिए है तो मैंने भी अपने इस तरह से एक बार उनको यह स्चीज के बारे में जटाया लेकिन उन्होंने का कि आप इस पत के उपर अभी आप करें तब जब तक कोई दूसरा आपको इस पत को इस जम्मेवारी संभालने के लिए योगे ना हो बिक्रम जी आप अच्छा काम कर रहे हैं आपको पुना पैनल ने आपके उपर भरोसा किया निश्ची तरुप से आप अच्छा काम कर रहे होंगे अपने टीम के साथ तो आपको पुना मासचिप का पद दिया गया है चुनाओ मैदान में उतारा गया है आपके उपर जो य मार्केट के अंदर आना चाहिए आप मेन रोड से उठकर करके आप मार्केट में आते ही नहीं है यहां के बैपारियों से मिलते ही नहीं है जो काम आपके पिदाजी करते थे जो मिलते थे बात करते थे लेकिन आप मार्केट के अंदर आकर करके बैपारियों के दुख को नहीं महसूस करते हैं तो अपनी दुखान पर बैटके महसूस करते हैं अंदर आप नहीं आना चाहते हैं यह आपके उपर बहुत ही गंबीर आरोप है इस अंदर में आप क्या कहना चाहिए ऐसा है कि मैं इस आरोप के बारे में टिपनी बाद में करूँगा मैं इतना जुरूर पहल जिलाए ते नगी कि मैं घूद जाकर पहले प्रॉपलम को देखूं और समझूं तो इसके बारे में उस की शिकाईत आगे कैसे भेजूंगा उसके बारे में 25-चार कैसे करूंगाust तो इसलिए ये जिसने भी ये जिसने वी अरोप लगाया है बिलकुल गलत है हमारा ये से कि सीधा ये है कि हमने पिछले साड़े तीन साल में कोरोना काल बीच में आया भी था। उसके बावजूद भी। में ना चिहाल है साड़े चाथ सो के ऊपर चड़े लिग Hमने पत्रचार किये है साड़े चार सो, साड़े तीन साल के अंदर पत्रचार कोई कम नहीं होता है और उसी दोरान, इसी मार्कट के अंदर हमने सारters, हर ब्लॉक के अंदर आके रोह ważne के लोगों से मिलना उनकी प्रॉब्लम समझना आज उसी का रिजल्ट यही है कि हमने इतना जैसे 28 करोड का जो हमने बजट पास करवाया जो हमारी यहां पे सडके और नाले और इनका निर्मान हो रहा है अगर मैं अंदर नहीं आता तो क्या यह हम संभव हो पाता बहुत ही असपष्ट बिचार रखा बिक्रम बर्माने और कहा कि इनके उपर जो आरोप लगाये जा रहे हैं वो निराधार है और इनों ने बजट पास करवाया है और जब मार्केट में आते हैं समस्या को समझते हैं उसके बाद ही पत्राचार होता है और उस पर मार्केट का बिकास हो रहा है अब हम बात करेंगे एक नए परत्यासी के रूप में और आए हुए रितेश जितानी जी जो सचीब के पद पर हैं और रितेश जी आपका डियाइडी डियूज में स्वागत है आप बताईए आप पहली बारा है हैं और चुनाव मैदान में हैं और वह भी सेक्रेटी के पोश्ट के लिए अगर इस पैनल ने आपका चैयन किया है तो निश्चित रूप से आपके अंदर कुछ ऐसी छमता उन्होंने देखा होगा अब यह पताईए जो आपको यहां का मद्दाता इस वार बोट क्यों हैं पहले तो मैं डियाइडी के सारे दर्शको अगर आप prot śmोग का्म करिया तो मैं सामने आया हूं और 85 रसल्मेर काम कर रहा है और मैं मार्केटके अंदर अप्रियो मेरी से सामने और लोग मन नगा गर करके मार्केट के भी गास के लिए खाम करें और कल मददाता आप लोगों के भागे का फैसला करेगा और साम को फिर आप लोगों के भागे का क्या फैसला होता है डियाईडी रात को फिर से दस्कों को एक वार बताएगा और इंडिया दरपन के माध्यम से भी फिर आप तक और पूरे दिली बे जगा जगा चाहे वो परसासमी काजिकारी हों राजनेता हों बैपारी हों सब तक आपकी विजय होने की बात पहुंचाने का भी काम करेगा चुकि निस्पक्ष मीडिया निस्पक्ष होता है सोतंत्र होता है इसलिए हमारी सुभकामना है जो मददाता आप पर विस्वास करें आपके पैनल पर विस्वास करें जब तक रिजल्ट डिकल करके नहीं आ जाता तब तक हम आपको ये नहीं कह सकते कि आप विजय हो गए हैं वो अधिकार मद्दाता का है और मद्दाता कल आपके भाग का फैसला करेगा राष्ट सरपर्थम, बंदे मातरम, जाग उठा है भारत 22 वर्षों से प्रकाशित मदर इंडिया पत्रिका परते रहें देश-दुनिया की खबरों के लिए 22 वर्ष में आपके लोग पुरे समाचार पत्र इंडिया दर्पन का परवीर, आपके इसके रहें अपने शित्र खबरें और अधिक खबरों के लिए आप हमारी यूट्यूब चैनल दैनिक इंडिया दर्पन को अभी सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले करेंगे विए जाइब करेंगे यूले झाल झाल